Time travel की एक ऐसी अद्भुत कहानी जिसको सुनकर आप हैरान रह जाने वाले हैं। दोस्तों, हम सभी ने बचपन में कोई ना कोई साइंस एक्सपेरिमेंट तो जरूर किया होता है, फिर चाहे वह बैटरी और वायर के कनेक्शन जोड़कर बल्ब जलाना हो जिसे देखकर आपके पेरेंट्स आपको आइंस्टाइन समझ बैठे थे, या फिर कॉपर के वायर से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक ट्रेन चलाने की नाकाम कोशिश। पर जरा सोचो कि इलेक्ट्रिक वायर से खेलते खेलते कोई ऐसा कनेक्शन बैठ जाए जो Time Machine का इन्वेंशन कर दे और फिर आप उसमें बैठकर ऐसे गायब हो जाओ कि आपकी लाश पचास साल पहले के टाइम में मिले। यहाँ मैं किसी बॉलीवुड मूवी की स्क्रिप्ट नहीं सुना रहा हूँ, बल्कि ये एक रियल स्टोरी है mike marcum की, जो अमेरिका के मिजोरी में रहता था। दोस्तों, हमारी कहानी शुरू होती है साल उन्नीस सौ पंचानवे से, जब इक्कीस साल का माइक इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग की पढ़ाई करने के बाद जॉब की तलाश कर रहा था। अब माइक ने क्योंकि इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग की हुई थी तो जाहिर तौर पर उसे इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स और इनसे एक्सपेरिमेंट करने का बहुत ज़्यादा शौक था, जिस कारण से उसके घर पर हर जगह कोई ना कोई इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट पड़ा ही रहता था। माइक कई जगहों पर काम की तलाश करता है पर कोई भी अच्छी जॉब उसे नहीं मिलती। अब ऐसे में ना माइक घर पर ही अपना एक्सपेरिमेंट करने लग जाता है, यह सोचकर कि शायद वह एक दिन कुछ ऐसा बना लेगा जो दुनिया को हैरान कर देगा। अब देखो, ये सब सुनने के बाद माइक आपको थोड़ा साइको लग रहा होगा, पर रियलिटी में शायद ऐसा नहीं था। अब माइक काफी इंटेलिजेंट बंदा था, पर एक पुअर फैमिली बैकग्राउंड से आने के कारण उसके पास अपने एक्सपेरिमेंट को फंड करने के लिए पैसे नहीं थे। इनफैक्ट अपनी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की पढ़ाई भी उसने काफी मुश्किल से की थी। और साल उन्नीस सौ पंचानवे में माइक अपने घर में जैकब्स लैडर नाम के एक डिवाइस पर वर्क कर रहा था। दरअसल दोस्तों, बाइबल की बुक ऑफ जेनेसिस में जैकब नाम का एक कैरेक्टर होता है जो सपने में एक ऐसी सीढ़ी देखता है जो स्वर्ग तक जाती। अब इसे ही जैकब लैडर कहा गया है। अब ये एक ऐसा डिवाइस होता है ना जिसे चलते हुए आपने छू लिया तो आपको भी स्वर्ग की सीढ़ी दिख जाने वाली है। ये डिवाइस हाई वोल्टेज और हाई फ्रीक्वेंसी पावर सप्लाई का इस्तेमाल करके एक ट्रेवलिंग आर्क को क्रिएट करता है। कठिन लग रहा है ना? चलो इसे थोड़ा और सिंपल कर देते। देखो, ये बेसिकली दो कंडक्टिंग वायर्स होते हैं जो वी शेप में लगे हुए हैं। अब ये नीचे की तरफ से ट्रांसफार्मर से कनेक्टेड होते हैं जो हाई पोटेंशियल डिफरेंस को क्रिएट करता है और इलेक्ट्रॉन्स एक दूसरे को रिपेल करने के चक्कर में एक वायर से दूसरे वायर में जंप लगाने लगते हैं। हमें दोनों वायर्स के बीच में इलेक्ट्रिसिटी का एक आर्क नजर आता है जो कि आसपास के एयर को आयोनाइज्ड कर देता है। इतने हाई वोल्टेज के कारण यहाँ काफी ज्यादा हीट प्रोड्यूस होती है जो आयोनाइज्ड एयर को ऊपर की ओर ले जाती है और हमें ऐसा लगता है कि जैसे ये हाई वोल्टेज आर्क स्वर्ग की सीढ़ी चढ़ रहा है, और तभी तो इसे जैकब लैडर नाम दिया गया है। अब यहाँ पर इंटरेस्टिंग चीज ये है कि हमारा आर्क वायर्स में उस जगह से बना हुआ शुरू होता है जहां रेजिस्टेंस सबसे कम होता है और वहां तक ट्रेवल करता हुआ जाता है जहां रेजिस्टेंस हाईएस्ट होता है। अब माइक का ध्यान उस आयोनाइज्ड एयर पर जाता है जो हीट होने के कारण ऊपर की ओर उठ रही थी। वो मॉडिफाइड कॉम्पैक्ट डिस्क लेजर लेता है, उसको जैकब्स लेडर सर्किट की टर्मिनल की ओर पॉइंट करता है जिससे वो एयर रेजिस्टेंस को कम कर पाए और उसे एक कंटिन्यूअस आर्क मिले। अब इस प्रोसेस के दौरान उसे ना एक हीट मार्क दिखता है जो सर्कुलर शेप का था और उसे देखकर वो क्यूरियोसिटी में कुछ ज्यादा ही खो जाता है। अब माइक उस सर्कुलर हीट वाली जगह पर एक शीट मेटल स्क्रू रखता है और पूरे एक्सपेरिमेंट को फिर से रिपीट करता है। अब देखो mike marcum की माने तो ऐसा करने पर वो स्क्रू एक पल के लिए गायब हो जाता है और दूसरे ही पल अपनी ओरिजिनल जगह से कुछ फीट दूर मिलता है। मतलब उस एक पल में स्क्रू ने time travel किया था। अब ये देखकर माइक के दिमाग में टाइम ट्रेवल मशीन बनाने का आइडिया जन्म लेता है, जिसमें बैठकर वो फ्यूचर में जाना चाहता था और लॉटरी की टिकट का नंबर जानकर वापस आना चाहता था, जिससे कि वो लॉटरी जीतकर वापस आना चाहता था, जिससे कि वो लॉटरी जीत जाए और उस पैसों से वो अपना एक्सपेरिमेंट को कंटिन्यू कर पाए। पर अपने एक्सपेरिमेंट के दौरान माइक एक प्रॉब्लम को कॉन्स्टेंटली फेस कर रहा था और वो थी कॉम्पैक्ट डिस्क लेजर का बार बार जल जाना। माइक को हाई वोल्टेज इलेक्ट्रिसिटी और साथ ही बड़े और पावरफुल ट्रांसफार्मर की जरूरत थी। स्पष्ट रूप से उसका छोटा सा सेटअप सिर्फ एक स्क्रू को ही time travel करा सकता था, उसे नहीं। माइक इन ट्रांसफार्मर को खरीदने की सोचता है पर ये उसके लिए बहुत ज्यादा ही एक्सपेंसिव था। अब एक दिन माइक की नजर पास के Saint Joseph light and power generating station पर पड़े छह ट्रांसफार्मर पर जाती है और वो अपने एक्सपेरिमेंट के लिए इन्हें ही इस्तेमाल करने का फैसला ले लेता है। अब माइक इन ट्रांसफार्मर को चुरा लेता है, साथ ही साथ अंडरग्राउंड वायरिंग करके पावर स्टेशन से ही फ्री इलेक्ट्रिसिटी का जुगाड़ कर लेता है। पर mike marcum का ये खुराफाती आइडिया फ्लॉप साबित होता है और वहां एक बड़ा धमाका हो जाता है। इतना ही नहीं, इस कारण से एक बड़े एरिया में ब्लैक आउट भी हो जाता है। अब इसके कुछ समय बाद ही उनतीस जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे के दिन माइक को अरेस्ट कर लिया जाता है। माइक कोर्ट में जज के सामने ट्रांसफार्मर की चोरी वाली बात एक्सेप्ट कर लेता है और अगले कुछ महीने जेल की सलाखों के पीछे ही बिताता है। अब इतना कारनामा करने के बाद mike marcum अपने एरिया में उतना ही फेमस हो चुका था जितना बिग बॉस जीतने वाला इंसान भारत के वेले लोगों के बीच हो जाता है। खैर, जब माइक जेल से रिहा होता है तब कोस्ट टू कोस्ट रेडियो के होस्ट आर्ट बेल उन्हें अपने शो पर इनवाइट करते हैं। अब देखो, यहाँ पर मैं आपको जितनी भी कहानी सुना रहा हूँ ना, ये मैंने पर्सनली माइक के घर में घुसकर नहीं देखा है। माइक ने दरअसल आर्ट बेल के शो में यह सब बताया था। वो इस बात को भी कबूलता है कि वो टाइम मशीन बनाने की कोशिश कर रहा था। हालांकि जेल की हवा खाने के बाद भी माइक के सर से टाइम मशीन बनाने का भूत उतरता नहीं और वो फिर से अपने एक्सपेरिमेंट शुरू करने की बात करता है। लेकिन माइक का कहना था कि, कि इस बार वह सब कुछ लीगली करने वाला है और पिछली बार भी उनका चोरी करने का कोई इरादा नहीं था, पर उनके पास एक्सपेरिमेंट को कंडक्ट करने के लिए पैसा ही नहीं, जिस कारण से उन्हें चोरी करनी पड़ी। अब इंटरव्यू के दौरान माइक अपना नंबर देता है, जिस पर अगले तीन दिनों तक लगातार कॉल्स आते रहते हैं। लोग माइक के आइडिया को जानना चाहते थे और उनसे मिलना चाहते थे और उन सब के बीच कई लोग माइक को फंडिंग भी देते हैं और कई तो उसे स्पेयर पार्ट्स लाकर भी देते हैं। इतना सपोर्ट मिलने के बाद माइक अपनी Time Machine को बनाने में लग जाता है और अब उसके प्लान्स इसे और भी बड़ा और पावरफुल बनाने का था। जो Time Machine पहले कुछ किलोवाट्स इलेक्ट्रिसिटी पर चलने वाली थी, अब उसकी डिमांड तीन मेगावाट्स की हो चुकी। अब इसके करीब एक साल बाद यानी कि साल उन्नीस सौ छियानवे में आर्ट बेल एक बार फिर mike marcum को अपने शो पर इनवाइट करते हैं और उनसे Time Machine के प्रोग्रेस के बारे में जानते हैं। माइक उन्हें बताता है कि वो Time Machine बनाने से सिर्फ तीस दिन दूर है, मतलब अगले करीब एक महीने में उनकी Time Machine रेडी हो जाने वाली है और यह इतनी बड़ी होगी जिसमें एक पूरा का पूरा इंसान भी time travel कर सकता है एंड ऑब्वियसली वो इंसान खुद माइक होने वाला। अब देखो माइक की माने ना तो उन्हें Time Machine बनाने के लिए काफी एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किए थे, जिनमें से कुछ एक्सपेरिमेंट में हैमस्टर्स और गिनी पिग्स भी शामिल थे। उन्होंने करीब दो सौ ऑब्जेक्ट्स पर ये एक्सपेरिमेंट किए, जिनमें हर बार ऑब्जेक्ट अचानक से गायब हो गए और फिर कुछ समय बाद अपनी ओरिजिनल जगह से कुछ दूरी पर अपीयर हुए। इनफैक्ट माइक का तो ये भी दावा था कि वो खुद एक बार time travel कर चुका है। अब इस दौरान वो समय में दो साल दो महीने आगे गया था और अपने घर से आठ सौ माइल्स दूर अपीयर हुआ था और बाद में वह एज यूजुअल वापस आ गया था। अब शो के लास्ट में माइक अब शो में अब शो के लास्ट में माइक ऑडियंस को अपने घर का एड्रेस भी बताता है। अब इसके पीछे उसकी इंटेंशन यह थी ना कि जब वो time travel करके वापस वापस आया और लॉटरी जीतकर ढेर सारा पैसा कमा ले तो लोग उनके आलीशान घर और अमीरी को देख सके और उन्हें विश्वास हो जाए कि mike marcum ने सच में time travel किया था। माइक यह भी कहते हैं कि वो अपने साथ अपना फोन भी लेने वाला है। इस शो के कुछ दिनों बाद साल उन्नीस सौ सत्तानवे में mike marcum अनाउंस करते हैं कि वो time travel करने जा रहा है और फिर एक दिन वो अचानक से गायब हो जाते। अब करीब सत्ताईस साल बीत जाने के बाद भी आज तक mike marcum का कोई भी सुराग नहीं मिल सका और ये केस एक बहुत बड़ी मिस्ट्री बनकर रह गई है। लेकिन असल मिस्ट्री तो अभी बाकी है मेरे दोस्त। माइक के माइक के डिसअपीयरेंस के बाद आर्ट बेल के शो पर कई फोन कॉल्स आते हैं, जिनमें अमेरिका के एक पुराने क्राइम केस का जिक्र किया गया था। दरअसल उन्नीस सौ तीस के दशक में कैलिफोर्निया के बीच पर पुलिस को एक डेड बॉडी मिली थी, जिसका हुलिया काफी हद तक mike marcum की तरह थी। ये डेड बॉडी एक अजीब सी मेटालिक ट्यूब के अंदर मिली थी और बॉडी के पास एक स्ट्रेंज डिवाइस भी मिला था, जिसका डिस्क्रिप्शन आज के सेल फोन से मिलता जुलता है। तो यहाँ पर क्या mike marcum ने सच में time travel किया था, लेकिन अगर वो फ्यूचर में जाना चाहता था तो उसकी बॉडी पास्ट में कैसे मिली? अब हो सकता है कि वो टाइम लूप में फंसकर फ्यूचर की जगह पास्ट में चला गया हो। और अगर ऐसा है तो मेरे दोस्त, साइंस के बहुत से ऐसे कॉन्सेप्ट हैं जो हमारी सोच से परे हैं, और mike marcum के हाथ में एक ऐसा कॉन्सेप्ट लग गया था जिसने उन्हें Time Machine की खोज तक पहुंचा दिया, लेकिन अफसोस वो जिंदा नहीं बच पाया। हालांकि आप इसके बारे में क्या सोचते हो? क्या ये मिस्ट्री वाकई में एक सच्चाई है? क्या एक कहानी एक रियलिटी हो सकती है? क्या mike marcum ने वाकई में एक टाइम ट्रेवलिंग मशीन बना लिया था, या फिर ये सब एक झूठ है? आपको क्या लगता है? क्या हमें इसे और स्टडी करके इसके पीछे की असल सच्चाई का पता लगाना चाहिए? तो दोस्तों, अगर जो हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।